नमस्कार दोस्तों, आज आपको लेकर आए हैं चित्रकूट टाठी घाट में। हम आपको इस वीडियो में यहाँ के साधु संतों से मिलाने वाले हैं। तपोभूमि चित्रकूट के जंगलों में आज भी सिद्ध साधु संत कुटिया बनाकर चमक दमक से दूर हजारों सालों से तपस्यारत हैं। तो बने रहिए हमारे साथ और हम यहाँ तपस्यारत सिद्ध साधु महात्माओं के दर्शन आपको कराएंगे तथा उनकी कुटिया भी दिखाएंगे। टाठी घाट के बारे में कहा जाता है, यहाँ तपस्या करने वाले संतों को सोने की टाठी में गंगा मैया भोजन दिया करती थी, इसलिए इस घाट को टाठी घाट कहते हैं। तो आइए यहाँ के महात्माओं के दर्शन आपको कराते हैं और जानते हैं यहाँ की महत्वपूर्ण जानकारियाँ। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगता हो तो चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिएगा। तो बने रहिए हमारे साथ और हम आपको यहाँ के साधु संतों से रूबरू करवाते हैं। महात्मा जी स्नान करके आ रहे हैं, अब हम आपको इनके कुटिया को दिखाएंगे। महाराज स्नान हो गए?
जी भगवान साहब।
अच्छा, ये पगडंडी रास्ते से महाराज जी अपने कुटिया की तरफ जा रहे हैं। देखिए कितना दुर्लभ रास्ता है, बड़े बड़े पेड़ पौधों से घिरा हुआ यह स्थान बहुत ही सुंदर एवं रमणीक लगता है। यहाँ के जंगलों में अभी बनी हुई साधु महात्माओं की कुटिया और साधु महात्माओं से आपको मिलाएंगे। अभी हम बाबा के आश्रम की ओर जा रहे हैं जो जंगलों के बीच में बने हुए हैं। ये सामने बाबा कुछ महात्मा बैठे हुए हैं। तो देखिए अभी महात्माओं की कुटिया तक हम पहुंच चुके हैं। सीताराम महाराज जी, सीताराम महाराज जी। महाराज जी, ये टाठी घाट है।
हाँ,
मंदाकिनी नदी के किनारे बने इन जंगलों में साधु महात्माओं की ये कुटिया है।
ओका
देखिए देखिए कि इतने दुर्लभ जंगलों में यहाँ महात्मा रहते हैं और तपस्या करते हैं।
गंगा जी के किनारे लगभग 3 किलोमीटर में
अच्छा, 3 किलोमीटर के क्षेत्र में महात्मा रहते हैं जी।
3 से चाहे 4 हो जाए।
अच्छा, इन घने जंगलों में इतने। अच्छा, और महाराज जी यहाँ जानवर वानवर नहीं आते?
जंगल है तो जानवर तो यहाँ रहेंगे।
अच्छा, महात्माओं से नहीं बोलते।
जब कभी मुलाकात हो गई, जब तक नहीं मिले तो नहीं मिले।
अच्छा जी जी
छोटा जंगल तो है नहीं।
जब लगे विधाता राखे तब लगे कोई नहीं मिलेगा।
जी महाराज जी।
जब विधाता कागज फाड़ देगा तब कोई मिलेगा।
जी
आप पा लीजिए।
नहीं महाराज जी, प्रसाद तो हो गया है।
हाँ,
ये देखिए, ये महात्माओं की चारपाई है। इस तरह की चारपाई में महात्मा लोग सोते हैं रात को। ये देखिए, बाकी जगहों में 4 पैर की चारपाई मिलेगी, यहाँ महात्माओं की कुटिया में 6 पैर की न महाराज जी?
देख लीजिए मौके पे।
जी। और ये महाराज जी की कुटिया बनी हुई है। श्री राम की तपोभूमि चित्रकूट के जंगलों में तपस्या कर रहे दुर्लभ महात्माओं के दर्शन आपको करवा रहे हैं। ये देखिए, अभी कुछ कुटिया उस तरफ भी बनी है महाराज जी।
हाँ, यहीं से हो जाए।
जी जी, 3 किलोमीटर में है गंगा जी के किनारे किनारे अनसुईया तक।
अच्छा, 3 किलोमीटर। अच्छा, ये यहाँ स्टार्टिंग पॉइंट में है ये कुटिया जी।
पास
राघव दास आपका नाम है? जी जी
नागोदास त्यागी,
जी। ये टाठी घाट के महात्मा जी हैं राघव दास त्यागी जी।
टाठी घाट,
महाराज जी आपका नाम क्या है?
नंदू बाबा।
नंदू बाबा। अच्छा जी
आप लोगों को चाहिए क्या? जल के लिए हमारी गंगा मैया आई है, प्रसाद के लिए ये परमात्मा किसी न किसी रूप से यहाँ भिजवा देती है।
जी जी जी,
और क्या चाहिए?
बस
लकड़ी हमारे जंगल देव के वन देवी वन देव वो सब दे रहे हैं, और क्या चाहिए?
जी। महाराज जी प्रसाद के लिए बोल रहे हैं। ये महाराज जी का प्रसाद है आश्रम का। लकड़ी लेकर आ गए हैं, आश्रम के सेवादार हैं आश्रम में
सोना की लकड़ी है।
जी। खाना बनाने के लिए है महाराज जी? अच्छा, धूनी रमाने के लिए है। दोस्तों ये देखिए, लकड़ी आ गई, महाराज जी यहाँ पर धूनी रमाते हैं। ये महाराज जी की धूनी है। ये देखें,
राम जी के भगत हनुमान जी तो हैं।
ये दंडोत महाराज जी हैं। अच्छा अच्छा, डंडा वाले महाराज जी हैं। अभी महाराज जी स्नान करने जा रहे हैं। जी जी। अच्छा, ये डंडा वाले महाराज जी हैं, मंदाकिनी नदी में स्नान करने भी जा रहे हैं। ये देखिए महात्माओं की कुटिया, श्री राम वन गमन स्थल, हनुमान मंदिर, टाठी घाट। आइए इधर भी देखते हैं, कुछ महात्मा बैठे हुए हैं, इन महात्माओं से बात करते हैं। सीताराम महाराज जी।
सीताराम।
महाराज जी टाठी घाट है।
हाँ जी,
अच्छा। तो दोस्तों, संतों की तपस्थली टाठी घाट का ये वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में अपने विचार जरूर लिखिएगा। Kamadgiri Journey चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जल्द ही मिलते हैं एक नई जगह एक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए Kamadgiri Journey की ओर से आप सभी को धन्यवाद।